दोस्तों, टीसीएम परिवार के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ trigonometry का बेसिक, जो आपकी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए एवं टेंथ, ट्वेल्थ और पीएटी के एग्जाम के लिए बहुत जरूरी है। यहाँ पे देखते हैं <clears throat> त्रिकोणमिति। जो त्रिकोणमिति है, त्रिकोणमिति के बारे में मैं आपके लिए यहाँ पे बताने जा रहा हूँ। त्रिकोणमिति का अर्थ होता है त्रिकोणमिति, अर्थात जो त्रिकोण त्रिकोणमिति वर्ड है वो किससे मिलके बना है? त्रिकोणमिति। त्रि का अर्थ होता है तीन, कोण मतलब कोणीय और मिति का मतलब होता है संरचना। अर्थात दोस्तों हम कह सकते हैं कि त्रिकोणमिति के अंदर हमें तीन कोणीय संरचना के बारे में पढ़ना है। अब जो तीन कोणीय संरचना होती है वो तीन कोणीय संरचना त्रिभुज आपके कई प्रकार के होते हैं, जैसे समकोण त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज, विषमबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु समकोण त्रिभुज। तो यहाँ पे आपके लिए इसका एग्जाम्पल लेके चलना है केवल और केवल समकोण त्रिभुज। और समकोण त्रिभुज एक ऐसा त्रिभुज होता है जिसका एक कोण नब्बे अंश का हो और उसके सामने की भुजा हमेशा क्या होती है? कर्ण। लेकिन दोस्तों इसमें भी एक लॉजिक है कि जैसे मान के चलो ये समकोण त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज में एक नब्बे अंश का कोण हो गया, तो दोस्तों सर्वथा सत्य है कि हमेशा नब्बे कोण के सामने की भुजा क्या होती है? कर्ण होती है। इसके बाद यदि बात करें लंब जे होगा, आधार जे वाला होगा, ऐसा नहीं है। ये आपका टेंथ लेवल तक सही होता है। इसके बाद जब हम कंपटीशन एग्जामों में जाते हैं तो ये बेसिक गड़बड़ हो जाता है। तो यहाँ पे कहने का मतलब क्या है, लंब और आधार, या तो ये लंब होगा या फिर आधार, और जे या तो आधार होगा या फिर लंब। तो अपन डिसाइड कैसे करें कि लंब कौन सा होगा, आधार कौन सा होगा दोस्तों? तो नाइन्थ क्लास के एक प्रमेय है जिसमें कहा जाता है कि यदि समकोण त्रिभुज लिया और समकोण त्रिभुज में जो एक कोण नब्बे अंश का होता है, हमेशा नब्बे अंश के कोण के सामने की भुजा कर्ण होती है। परंतु लंब और आधार की पहचान करने के लिए आपको एक <clears throat> प्रमेय का सहारा लेना पड़ेगा, जिसमें बोला जाता है कि नब्बे अंश के कोण के अलावा, समकोण त्रिभुज में नब्बे अंश के कोण के अलावा यदि अन्य कोण दे दिया जाए तो हमेशा उसके सामने की भुजा लंब होती है। तो जे क्या होगी? लंब, और जे क्या होगा आपका? आधार। कहने का मतलब यह है कि नब्बे अंश के कोण के अलावा जो अन्य कोण दिया जाता है हमेशा उसके सामने की भुजा क्या होती है? <clears throat> लंब होती है। इसके बाद यदि कोई इसी को हम एग्जाम्पल इस तरीके से क्रिएट करें, ये अपन ने नब्बे अंश ले लिया तो नब्बे अंश के सामने की भुजा क्या होगी? कर्ण। अब मान के चलो जे एंगल दिया था, अब आपके लिए जे वाला एंगल दे दिया थीटा, तो अब इसके सामने की भुजा क्या होगी? लंब, और जे क्या होगा आपका?
आधार। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है, लंब कर्ण और आधार पहचान करने के लिए हमें देखना होगा कि जो नब्बे अंश का कोण दिया रहता है उसके सामने की भुजा हमेशा कर्ण, परंतु लंब और आधार की पहचान के लिए उस समकोण त्रिभुज में जो नब्बे अंश का कोण दिया रहता है उसके अलावा जो अन्य कोण होगा उसके सामने की भुजा, जैसे इसकी में एक्स दिया है तो इसके सामने की भुजा लंब होगी, या इसमें थीटा दिया तो इसके सामने की भुजा क्या होगी, लंब। इस तरीके से हम लंब कर्ण और आधार की पहचान कर लेते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, जो हमारा समकोण त्रिभुज होता है, क्या होता है, समकोण त्रिभुज। समकोण त्रिभुज जो होता है इसमें सबसे आईएमपी एक प्रमेय चलती है। इस प्रमेय का नाम है पाइथागोरस प्रमेय। दोस्तों जो पाइथागोरस प्रमेय है इसमें होता है कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग, कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग। ये हमारी मेन पाइथागोरस प्रमेय होती है। इस प्रमेय के माध्यम से हम दो से तीन फॉर्मूले और बना सकते हैं। जैसे कि हमें मान के चलो पाइथागोरस प्रमेय के थ्रू लंब की वैल्यू निकालनी है तो लंब का स्क्वायर इक्वल क्या हो जाएगा, कर्ण का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। अर्थात ये दोस्तों अपन ने किसकी वैल्यू निकाली, लंब की वैल्यू निकाल दी। इसी में यदि हम आधार का स्क्वायर निकालने की कोशिश करें तो आधार के स्क्वायर की वैल्यू क्या हो जाएगी, कर्ण का स्क्वायर माइनस लंब का स्क्वायर। इसके बाद दोस्तों मैं आपके लिए एक बात और बताने की कोशिश करूंगा कि जैसे मान के चलो जे तो अपन ने कौन से स्क्वायर फॉर्म निकाले, इसमें भी हमने कौन सा फॉर्म निकाला, जे स्क्वायर फॉर्म निकाला। यदि हम चाहें तो सिंगल आधार की भी वैल्यू निकाल सकते हैं, तो जो हमारा स्क्वायर उस साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, कर्ण का स्क्वायर माइनस लंब का स्क्वायर। ऐसे यहाँ पे यदि हम लंब का स्क्वायर की वैल्यू दी थी, यदि सिंपल अकेली लंब एल लंब की वैल्यू निकालना चाहे तो जे भी स्क्वायर फॉर्म में कन्वर्ट उस साइड जाएगा तो करणी में फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा और क्या आ जाएगा, कर्ण का स्क्वायर प्लस, सॉरी दोस्तों, कर्ण का स्क्वायर माइनस आधार का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर माइनस आधार का स्क्वायर होगा। इस तरीके से मैंने आपको पाइथागोरस प्रमेय के एक फॉर्मूले की सहायता से चार फॉर्मूले और बता दिए। जैसे आपका मेन क्या है, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। तो आपका जो लंब का स्क्वायर चाहिए तो कर्ण का स्क्वायर माइनस आधार का स्क्वायर, और यदि सिंपल एल की वैल्यू निकालें तो कर्ण का कर्ण करणी के अंदर क्या हो जाएगा, कर्ण का स्क्वायर माइनस आधार का स्क्वायर। इसी से अपन ने आधार का स्क्वायर फॉर्मूला बनाने की कोशिश की तो आधार का स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, लंब का स्क्वायर माइनस कर देंगे तो कर्ण का स्क्वायर माइनस लंब का स्क्वायर, अर्थात आधार इक्वल क्या आ जाएगा करणी के अंदर के स्क्वायर माइनस एल स्क्वायर, मतलब आधार इक्वल क्या हो जाएगा करणी के अंदर <clears throat> कर्ण का स्क्वायर माइनस लंब का स्क्वायर। दोस्तों मैंने आपके लिए पाइथागोरस प्रमेय बता दी, पाइथागोरस प्रमेय के कुछ बेसिक फॉर्म बता दिए। इसके बाद करते हैं <clears throat> जो trigonometry फंक्शन है आपका त्रिकोणमिति, ये चैप्टर हो गया। और त्रिकोणमिति में सबसे आईएमपी है त्रिकोणमिति अनुपात, जिसे बोलते हैं trigonometry रेशियो। तो दोस्तों इसको थोड़ा सा इंटरेस्टिंग तरीके से समझने की कोशिश करेंगे।
ध्यान देना, यदि किसी ने आपसे पूछा क्या पढ़ के आए हैं, अपन के लिए नाम पता नहीं होता तो अपन जनरली क्या बोल देते हैं, साइन कॉस टेन पढ़ के आए हैं। साइन थीटा, कॉस थीटा और टेन थीटा। तो हमारे कितने त्रिकोणमिति रेशियो हो गए? तीन हो गए। <clears throat> लेकिन इसके बाद यदि अपन देखने की कोशिश करें, जो तीन त्रिकोणमिति रेशियो हैं, तीन इन्हीं के भाई साहब लोग होते हैं। साइन के भाई साहब कौन होते हैं? कोसेक। और कॉस का कौन होता है? सेक। और टेन का क्या होता है? कॉट। अर्थात आपके जो त्रिकोणमिति अनुपात होते हैं अर्थात trigonometry रेशियो होते हैं, कितने होते हैं? छह। Sine, cos, tan, cosec, sec और कॉट। दोस्तों यहाँ पे जो साइन है ये किसका अपोजिट होता है? कोसेक का। और कॉस अपोजिट किसका होता है? सेक का। और टेन अपोजिट होता है कॉट का। तो यहाँ पे हम आपको एक टिप्स के माध्यम से याद दिलाएँगे, साइन के भाई कौन है? कोसेक। कॉस का भाई कौन है? सेक। और टेन का भाई कौन है? कॉट। दोस्तों और जो भाई भाई होते हैं हमेशा वो कैसे होते हैं? एक दूसरे के अपोजिट चलते हैं। तो कहने का मतलब ये है, हम यहाँ पे सर्वसमीका बना सकते हैं। साइन अपोजिट होता है कोसेक थीटा का और कोसेक थीटा अपोजिट होता है साइन थीटा का। इस तरीके से हम फॉर्मूला लिख सकते हैं, sine theta equal one upon cosec theta और कोसेक थीटा इक्वल फॉर्मूला लिख सकते हैं वन अपॉन साइन थीटा। इसी प्रकार हम देख सकते हैं कॉस थीटा अपोजिट होता है सेक थीटा के और सेक थीटा अपोजिट होता है कॉस थीटा के। तो हम यहाँ पे फॉर्मूला बना सकते हैं cos theta equal one upon sec theta और sec theta equal one upon cos theta. इसी प्रकार थर्ड होता है हमारा जो कॉट थीटा है वो अपोजिट होता है टेन थीटा के और टेन थीटा होता है कॉट थीटा के, इसलिए हम कॉट थीटा का फॉर्मूला बना सकते हैं वन अपॉन टेन थीटा और टेन थीटा का फॉर्मूला बना सकते हैं वन अपॉन कॉट थीटा। दोस्तों और ध्यान रखने की कोशिश करना, जैसे हमारे टेन के दो स्पेशल फॉर्मूले चलते हैं, टेन का स्पेशल फॉर्मूला चलता है टेन बराबर होता है sine theta upon cos theta और कॉट थीटा इक्वल फॉर्मूला होता है cos theta upon sine theta. जी आपके लिए मैं बेसिक फॉर्मूले बता रहा हूं, सब लोग पेन कॉपी सामने रखें और इन फॉर्मूलों को एक जगह पर लिखते जाएं। इसके बाद अपन बात करते हैं, यदि हमारा समकोण त्रिभुज ए है। और मान लिया समकोण त्रिभुज के सामने की भुजा क्या हो गई? कर्ण। और जे क्या हो गई आपकी? लंब। और जे ले लिए अपन ने आधार। क्यों? क्योंकि नब्बंश के सामने की भुजा कर्ण और अन्य कोण दिया हमें थीटा, तो इसके सामने की भुजा क्या होगी? लंब होगी। यहां पे हमें छह त्रिकोणमिति रेशियो है जो साइन थीटा, cos theta और टेन थीटा, और साइन के भाई साहब कोसेक थीटा, कॉस के भाई साहब सेक थीटा और टेन के भाई साहब कॉट थीटा। ये छह त्रिकोणमिति रेशियो हैं जिनकी वैल्यूज आपके लिए लंब कर्ण आधार के आधार पर रखनी है। तो यहां पे हम देखेंगे एक ट्रिक होती है दोस्तों, ध्यान रखना। उस ट्रिक को पढ़ते हैं एल ए एल, लाल बटे के के ए, काका। ये टिप्स हैं, आपसे तीन ही नाम लेते हैं, साइन कॉस टेन, अर्थात साइन कॉस टेन। यहां पे दोस्तों के का मतलब क्या है? कर्ण, ए का मतलब क्या है? आधार, और एल का मतलब क्या है? लंब। तो हमने साइन देखा, साइन में फर्स्ट गोले में क्या आ गया? एल बटे के, अर्थात अपन बोल सकते हैं लंब बटे कर्ण। कॉस में बोल सकते हैं दूसरा गोला क्या है? ए बटे के, मतलब आधार बटे कर्ण। टेन, टेन के लिए क्या है? एल बटे ए, मतलब लंब बटे आधार। इसके बाद कोसेक, कोसेक का क्या है? साइन का अपोजिट। साइन क्या था? लंब बटे कर्ण, तो इसका क्या हो जाएगा? कर्ण बटे लंब। सेक, सेक क्या होता है? कॉस का अपोजिट होता है, तो कर्ण बटे आधार। इसके बाद देखा जाए कॉट किसका अपोजिट है? टेन का, तो क्या हो जाएगा? आधार बटे लंब। दोस्तों इस तरीके से मैंने आपके छह त्रिकोणमिति रेशियो को लंब कर्ण आधार के रूप में फॉर्मूले बताए, जिसमें मैंने आपके लिए टिप्स बताई लाल एल ए एल बटे के के ए, अर्थात कका। तो यहाँ पे अपन पढ़ते क्या है? साइन कॉस टेन। तो यहाँ पे अपन गोला लगाएंगे, फर्स्ट गोला किसका? साइन का, मतलब लंब बटे कर्ण। दूसरा गोला किसका? कॉस का, तो आधार बटे कर्ण। तीसरा गोला लंब बटे आधार, किसका? टेन का। कॉसेक किसका अपोजिट है? साइन का अपोजिट, तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा? कर्ण बटे लंब। सेक अपोजिट है कॉस का, तो क्या हो जाएगा? कर्ण बटे आधार। और कॉट अपोजिट है टेन का, मतलब आधार बटे लंब। इस तरीके से छह फॉर्मूले जी होगा। इसके बाद नेक्स्ट पेज में अपन देखने की कोशिश करते हैं <clears throat> त्रिकोणमिति की सर्वसमिकाएं। क्या देखते हैं? सर्वसमिकाएं। दोस्तों सर्वसमिकाएं होती हैं मुख्यतः तीन। कौन कौन सी? फर्स्ट नंबर होती है Sine square theta plus cos square theta equal one. दूसरी होती है sec square theta minus tan square theta equal one. Third होती है आपकी cosec square theta minus cot square theta equal one. ये आपकी तीन सर्वसमिकाएँ हैं। इन तीन सर्वसमिकाओं के माध्यम से आपके लिए पंद्रह सर्वसमिकाएँ बनानी है। मुझे लगता है त्रिकोणमिति में सबसे आईएमपी आपकी ये पंद्रह सर्वसमिकाएँ हैं, जिसको देखते हैं पुनः। जैसे मान के चलो मैंने यहाँ पे आपके लिए फर्स्ट सर्वसमिका ले ली। फर्स्ट क्या होती है? Sine square theta plus cos square theta equal कितना दिया है? One. Sine square theta plus cos square theta equal कितना दिया है? वन। ये हमारी फर्स्ट सर्वसमिका है, इससे आपके लिए पांच सर्वसमिकाएं बनानी है। तो आपका यहाँ पे यदि बनाएं तो sine square theta equal cos को साइड लेके जाएं तो one minus cos square theta, अर्थात साइन स्क्वायर थीटा की सर्वसमिका क्या बन गई? One minus cos square theta. दोस्तों यहाँ पे हमें सिंपली साइन का फॉर्म निकालना है, तो स्क्वायर को साइड पक्षांतर करेंगे तो क्या हो जाएगा? करनी, और यहाँ पे क्या आ जाएगा? One minus cos square theta. इसके बाद हमें सिंपल कॉस की फॉर्मूला निकालना है, तो कॉस स्क्वायर थीटा इक्वल क्या हो जाएगा? वन। साइन को साइड पक्षांतर कर दोगे तो क्या हो जाएगा? One minus sine square theta. Simple हमें कॉस की वैल्यू चाहिए है, तो हमारा स्क्वायर उस साइड आएगा तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? करनी में, तो हमारा क्या हो जाएगा? One minus sine square theta. दोस्तों मैंने एक सर्वसमिका के माध्यम से आपको पांच सर्वसमिकाएं बना दी, एक दो तीन चार पांच। इस तरीके से <clears throat> फर्स्ट सर्वसमिका के पांच फॉर्मूले बनाए। इसके बाद देखते हैं दूसरी सर्वसमिका होती है हमारी sec square theta minus tan square theta equal कितना है? वन। दोस्तों इससे भी आपके लिए पांच सर्वसमिकाएं बनाने की कोशिश करनी है। जैसे कि यहां पे दिया है आपका, ब्लर हो रहा है, सेक स्क्वायर थीटा है, यदि हम टेन को साइड लेके जाएंगे तो किसका हो जाएगा? माइनस का। माइनस का है तो किसका हो जाएगा? प्लस का। तो सेक स्क्वायर थीटा इक्वल सर्वसमिका क्या हो जाएगी? One plus tan square theta. Simple यदि हम सेक की वैल्यू निकालने की कोशिश करें तो सेक का फॉर स्क्वायर उस साइड आएगा तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? करनी में, अर्थात one minus tan square theta. यदि हम सिंपल टेन की वैल्यू निकालने की कोशिश करें, किसकी वैल्यू? टेन की। दोस्तों इसको ध्यान से समझने की कोशिश करना, यदि हम टेन को उस साइड लेके जाएंगे तो किसका हो जाएगा?
प्लस का। क्लियर है? सेक स्क्वायर आपका था ही था, और जो हमारा वन इस साइड आएगा तो किसका हो जाएगा? माइनस का। अर्थात हम कह सकते हैं सेक स्क्वायर थीटा इक्वल कितना हो जाएगा? Sec square theta minus one equal क्या हो जाएगा? टेन स्क्वायर थीटा। दोस्तों ध्यान रखना, ये जो सर्वसमीका है सेक जे है, टेन हमारा था तो हम उस साइड ले गए तो माइनस का तो किसमें हो गया? प्लस में। और जो हमारा प्लस का बने इस साइड आएगा तो किसका हो जाएगा? माइनस का। यदि सिंपल हम इसको या करके ऐसा लिख सकते हैं क्या, टेन स्क्वायर थीटा इक्वल बिल्कुल sec square theta minus one, कुछ नहीं, इसको इस साइड लिख दिया, उसको उस साइड लिख दिया। सिंपल टेन की वैल्यू निकालने की कोशिश करेंगे तो करने के अंदर क्या हो जाएगा? Sec square theta minus one. दोस्तों इस सर्वसमीका को बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करना, क्योंकि 80% बच्चे इसमें गलत करते हैं। कैसे कि जैसे मान के चलो ये सेक स्क्वायर थीटा था और यहाँ पे टेन स्क्वायर थीटा इक्वल कितना दिया है? वन। हमने यहाँ पे सेक स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालनी है तो हमने क्या किया, टेन को उस साइड ले गया तो किसमें कन्वर्ट हो गया? प्लस में। और जो स्क्वायर है स्क्वायर को उस साइड कन्वर्ट कर दिया तो क्या हो गया? करनी के अंदर था। सेक थीटा इक्वल क्या हो जाएगा करनी के अंदर? One minus tan theta, tan square theta. अब यदि इसी सर्वसमीका के माध्यम से, इस वाली सर्वसमीका के माध्यम से जे वाला वैल्यू आई है तो यहाँ पे हमने जनरली क्या किया, टेन को हम इस साइड लेके आए तो किसमें आ गया? प्लस में। क्लियर है? और सेक हमारा जो ज्यों का त्यों है, अब वन को हम इस साइड लेके आए तो प्लस का था तो किसका आ गया आपका? माइनस का। अर्थात सर्वसमीका बन गई sec square theta minus one equal tan square theta. तो क्या इसको हम ऐसा लिख सकते हैं, राइट वाली साइड को इस साइड उठा लिया और लेफ्ट वाली साइड को उस साइड रख दिया, तो हमारा sec square theta minus one directly उस साइड चला गया और जो टेन हमारा डायरेक्टली इस साइड आ गया। सिंपल यदि हम टेन की वैल्यू निकालें तो हमारा क्या हो जाएगा, करनी का <coughs> स्क्वायर उस साइड जाएगा तो करनी लग जाएगी और हमारा क्या है sec square theta minus one. इस तरह तरीके से मैंने दोस्तों सेकंड सर्वसमीका थी जो आपकी sec square theta minus tan square theta equal one, उसकी सहायता से पाँच सर्वसमीकाएँ और बना दी। Sec square theta equal one plus tan square theta, sec theta equal करने के अंदर one minus tan square theta. इसके बाद tan square theta equal sec square theta minus one और सिंगल टेन थीटा इक्वल करने के अंदर sec square theta minus one. इसके बाद करते हैं दोस्तों थर्ड सर्वसमीका की बात। जो थर्ड सर्वसमीका होती है ये आपकी सेकंड वाली सर्वसमीका के जस्ट इक्वल होती है, बस उसको ध्यान से समझने की कोशिश करना। जैसे हमारी थर्ड सर्वसमीका होती है आपकी cosec square theta minus cot square theta equal कितना होता है? वन। इससे हम अन्य सर्वसमीकाएँ बनाने की कोशिश करें। ये आपकी मेन सर्वसमीका है जिसके माध्यम से आपको पाँच सर्वसमीकाएँ बनानी है, ध्यान रखना। क्लियर दिख रहा है? यहां से यदि हम कोसेक स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालें तो हमारा कॉट उस साइड जाएगा तो किसका हो जाएगा? प्लस का। अर्थात दोस्तों हम कह सकते हैं कोसेक स्क्वायर थीटा का जो मान आएगा वो किसके बराबर आता है? One plus tan square theta के बराबर होता है। यदि हम सिंपल कोसेक थीटा की वैल्यू निकालने की कोशिश करें तो करने के अंदर one plus cot square theta हो जाएगा। इसके बाद वही चीज यदि हम सिंपल कॉट की वैल्यू निकालें तो कॉट हम उस साइड ले गए तो हमारा क्या हो गया? प्लस का कॉट स्क्वायर थीटा। हमारा जो इस साइड क्या था? कोसेक स्क्वायर थीटा ही था, हम वन को इस साइड लेके आए तो प्लस का था तो किसका हो जाएगा? माइनस का। अर्थात हम कह सकते हैं cosec square theta minus one equal क्या होता है? कॉट स्क्वायर थीटा। तो हम इसको इस फॉर्म में भी लिख दें या करके जो आपका कॉट स्क्वायर थीटा है इक्वल क्या हो जाएगा? Cosec square theta minus one. हाँ या ना? अब हम यदि सिंगल कॉट की वैल्यू निकालें तो स्क्वायर उस साइड जाएगा तो क्या लग जाएगी? करनी। और ये क्या है हमारा? Cos square theta minus one. दोस्तों मैंने यहां पे आपके लिए जो आपकी तीन सर्वसमीकाएं थी, sine square theta plus cos square theta equal one, sec square theta minus tan square theta equal one और cosec square theta minus cot square theta equal one, इसके माध्यम से पंद्रह सर्वसमीकाएं बनाई। ये फर्स्ट सर्वसमीका है जिसके माध्यम से पांच सर्वसमीकाएं बनाई। इसके बाद ये आपकी सेकंड सर्वसमीका है, इसके माध्यम से मैंने पांच सर्वसमीकाएं बनाई और ये आपकी थर्ड सर्वसमीका है जिसके माध्यम से मैंने पांच सर्वसमीकाएं और बना दी। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं <clears throat> कुछ एंगल वाले फॉर्मूले होते हैं ना, अर्थात ऐसे फॉर्मूले जिसका जो थीटा होता है, थीटा ही कैसा दिया रहता है, माइनस फॉर्म में दिया रहता है। दोस्तों देखते हैं, बहुत मजेदार फॉर्मूले हैं और मुझे लगता है ये क्लास आपके लिए भी पसंद आ रही होगी। यदि आपके लिए क्लास पसंद आ रही है और सेशन में मजा आ रहा है तो चैनल के लिए सब्सक्राइब और लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा बच्चों के लिए <clears throat> link करें। जैसे यहां पे मान के चलो आपके छह त्रिकोणमिति रेशियो हैं तो फर्स्ट साइन कॉस टेन। अब लगता है मुझे ये छह त्रिकोणमिति अनुपात आपके लिए याद हो गए होंगे, साइन कॉस टेन और साइन के भाई साहब कौन होते हैं? Cosec theta. कॉस का क्या होता है? थीटा नहीं लिखना है, चलो एक बार, पहला कौन सा है? साइन कॉस टेन। साइन का अपोजिट कोसेक, कॉस का अपोजिट सेक और टेन का अपोजिट कॉट। मैंने कंडीशन क्या बताई, थीटा को क्या लिखना है? माइनस थीटा, तो माइनस थीटा माइनस थीटा, इसके साथ भी माइनस थीटा, इसके साथ भी माइनस थीटा, इसके साथ भी माइनस थीटा और इसके साथ भी माइनस थीटा। दोस्तों हम कह सकते हैं कि हमारे जो फॉर्मूलों का पैटर्न है वो क्या है, साइन माइनस थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, कॉस माइनस थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, टेन माइनस थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, कोसेक माइनस थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, सेक माइनस थीटा का फॉर्मूला क्या होता है और कॉट माइनस थीटा का फॉर्मूला क्या होता है। तो ध्यान रखना दोस्तों, जो आपका कॉस है, क्या cos और आपका सेक। ए चलेंगे आपके थीटा के बाहर साइन प्लस में और बाकी सब चलेंगे माइनस, अर्थात साइन माइनस थीटा का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? Minus sine theta. Cos theta का फॉर्मूला क्या होता है? कॉस माइनस थीटा का प्लस कॉस थीटा। आपका जो टेन माइनस थीटा का फॉर्मूला क्या होता है? माइनस का tan theta. Cosec minus theta का फॉर्मूला क्या होता है? माइनस का cosec theta. Sec minus theta का फॉर्मूला होता है प्लस सेक थीटा और कॉट माइनस थीटा का फॉर्मूला होता है माइनस का कॉट थीटा। ध्यान रखना दोस्तों, ये बहुत आईएमपी फॉर्मूले हैं, जनरली आपको एक जगह इकट्ठे नहीं मिले, क्योंकि हर एक बुक से मैंने कुछ कुछ फॉर्मूले को उठा को एक जगह मैनेज करने की कोशिश की है। अर्थात आपके माइनस थीटा वाले फॉर्मूले होते हैं, साइन माइनस थीटा का फॉर्मूला होता है माइनस का sine theta, cos minus theta का फॉर्मूला होता है प्लस का cos theta, tan minus theta का फॉर्मूला होता है माइनस का tan theta, cosec minus theta का फॉर्मूला होता है माइनस का कोसेक थीटा, और सेक माइनस थीटा का फॉर्मूला होता है प्लस सेक थीटा, और कॉट माइनस थीटा का फॉर्मूला होता है माइनस का कॉट थीटा। इसके बाद दोस्तों अपन बात करते हैं टेबल की। दोस्तों ध्यान से समझना, ये जो टेबल होती है ये जड़ी बूटी है त्रिकोणमिति की, जिसमें मैं आपके लिए sine, cos, tan, cosec, sec और कॉट के जीरो से 180 तक की टेबल बनाने की कोशिश करूंगा। दोस्तों ध्यान से समझना, इसके पहले मैंने एक छोटा सा वीडियो बनाया था त्रिकोणमिति का, उसमें मैंने आपके लिए टेबल को याद करने की ट्रिक बताई है। तो यहां पे मैं टेबल की वैल्यू डायरेक्टली लिखूंगा और जिसके लिए डायरेक्टली वैल्यू यदि याद ना हो तो वो मेरे पिछले वीडियो को देखें, उसमें बिल्कुल सरल तरीके से आपको याद हो जाएगी, इस चीज की मैं गारंटी देता हूं। और उसको मैंने कोई बेसिक फॉर्मूला या कोई टिप्स नहीं बताई, बस जो अपनी लाइफ है, लाइफ से रिलेट किया है, शायद आप एक बार देखेंगे तो जरूर वो बिल्कुल याद होगी, क्योंकि इस टेबल के लिए मैंने टेंथ क्लास के तक बच्चों के लिए पांच मिनट में याद करा दिया है। तो जरूर उस वीडियो को देखें। इसमें तो जनरली मैं आपके लिए बताने की कोशिश करूंगा, ये साइन है, ये जीरो, तीस, पैंतालीस, साठ, नब्बे, जीरो, तीस, पैंतालीस, साठ, नब्बे। इसके बाद जो आगे की टेबल होगी एक सौ बीस, एक सौ पैंतीस, एक सौ पचास और एक सौ अस्सी। ठीक, यहां पे हमारे छह त्रिकोणमिति रेशियो होते हैं, साइन, कॉस, टेन, साइन का अपोजिट कोसेक, कोसेक सेक का कोस का अपोजिट सेक और टेन का अपोजिट कॉट। दोस्तों इस टेबल को ध्यान से बनाना सीखें और समझने की कोशिश करें, क्योंकि जनरली अधिकतम बच्चों के लिए टेबल याद नहीं होती है। इसके वीडियो, इसके पहले वाले मेरे वीडियो को देखेंगे तो जरूर मैं गारंटी दे रहा हूं वो चीज़ें याद हो जाएंगी। उसी से रिलेट करते हैं कि साइन नाम का एक क्या है, व्यक्ति है। साइन नाम का एक क्या है, व्यक्ति है। जब उसकी साल कितनी है, एज क्या है, जीरो वर्ष, अर्थात उसमें वैल्यू क्या होगी, जीरो। जब तीस की है तो जिंदगी कैसी हो गई, आधी। पैंतालीस साल में उसने क्या की, शादी। और सिक्सटी से साठ साल में उसने क्या की, बच्चों की शादी। और नाइन्टी साल में वो उसकी क्या हो गई, डेथ। क्लियर। इसके बाद कॉस, कॉस क्या होता है, साइन का जस्ट अपोजिट, मतलब क्रॉस वैल्यू रखना। कौन सी वैल्यू रखना दोस्तों, क्रॉस। तो कॉस जीरो मतलब sine ninety one, cos six, cos thirty की वैल्यू रखना है मतलब साइन सिक्सटी की वैल्यू, मतलब root three by two. Tan पैंतालीस में दोनों की वैल्यू एक सी होती है, और कॉस साठ मतलब साइन तीस मतलब वन बाई टू, और साइन नाइन कॉस नाइन्टी की जगह पे हमें क्या रखना है, टेन जीरो की वैल्यू रखना है। इसके बाद मैंने दोस्तों बताया था टेन, टेन को किससे रिलेट किया था उस वीडियो में, पंचायत से। तो पंचायत मानो तो बहुत कुछ है, जीरो में कुछ नहीं मानना है मतलब जीरो है, और नब्बे बहुत कुछ माना मतलब क्या है, अनंत। और बीच की कंडीशन क्या हो गई, वन। एक बार रूट बाई थ्री को मल्टीप्लाइड के साथ लिखना और एक बार आपके लिए इनटू के साथ लिखना। दोस्तों इसके ऐसे भी ध्यान रख सकते हैं। दूसरा तरीका ये है, साइन इक्वल फॉर्मूला क्या होता है, टेन थीटा इक्वल फॉर्मूला होता है साइन थीटा बटे कोस थीटा। तो इसको सॉल्व कर दें तो जीरो में जब हम वन से भाग देंगे तो क्या आता है आपका, जीरो आता है। और वन बाई टू में हम रूट थ्री बाई टू से भाग देंगे तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, one upon root three. Root two से रूट टू कैंसिल कितना आएगा, वन। टू से टू कैंसिल रूट थ्री, और वन में हम जब जीरो से भाग देते हैं तो क्या आता है, इन्फिनिटी। इसके बाद दोस्तों अपन ध्यान रखेंगे कि जैसे मान के चलो हमें अपोजिट वैल्यू लिखनी है तो साइन का अपोजिट क्या होता है, कोसेक होता है। साइन का अपोजिट क्या होता है, कोसेक होता है। इसकी वैल्यू को हम यहाँ पे पुट करने की कोशिश करेंगे। जीरो मतलब कुछ नहीं, और जीरो का अपोजिट क्या हो जाएगा, बहुत ज्यादा, मतलब इन्फिनिटी। जीरो मतलब कुछ नहीं, इन्फिनिटी मतलब बहुत ज्यादा, तो जीरो का अपोजिट इन्फिनिटी। तो जीरो का अपोजिट क्या हो जाएगा, इन्फिनिटी हो जाएगा। इसके बाद वन बाई टू का अपोजिट क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। पैंतालीस का मतलब वन बाई रूट टू का अपोजिट क्या हो जाएगा, रूट टू हो जाएगा। और साठ रूट थ्री बाई टू का अपोजिट क्या हो जाएगा, टू बाई रूट थ्री हो जाएगा। और जो कोसेक जीरो का, और यहाँ पे क्या है, वन, वन का अपोजिट क्या होता है, वन। यदि हम सेक की बात करें तो कॉस का अपोजिट होता है, तो वन का अपोजिट कितना होगा, वन। दो बटे रूट तीन का अपोजिट होगा दो बटे रूट तीन, और जो आपका एक बटे रूट दो है उसका अपोजिट क्या हो जाएगा, दो, और एक बटे दो का अपोजिट क्या होगा, दो, और जीरो का अपोजिट मैंने अभी बताया इन्फिनिटी। इसके बाद यदि हम कॉट की बात करें तो कॉट क्या होता है, टेन का अपोजिट, तो जीरो का अपोजिट इन्फिनिटी। टेन तीस की वैल्यू रखना मतलब कॉट तीस की वैल्यू मतलब टेन तीस की वैल्यू का अपोजिट मतलब रूट थ्री, वन का अपोजिट वन, रूट थ्री का opposite one upon root three, और यहाँ पे इन्फिनिटी का अपोजिट ज़ीरो। दोस्तों इस तरीके से मैंने आपके लिए sine cos tan cosec sec cot की फॉर्म <coughs> टेबल याद कराई, जिसमें मैंने आपके लिए बताया कि पहले नंबर जो आपकी बेसिक्स वैल्यू है उनके लिए रखना है, साइन अपोजिट होता है कॉस का, टेन होता है साइन कॉस का फॉर्मूला, तो उनको सॉल्व करके रख देना है। और जनरली जो तीन यदि याद हो गए तो तीन पे डिपेंड होती हैं बाकी की। इसके बाद मैं आपके लिए दोस्तों बताने जा रहा हूं वन नाइनटी के अब मतलब 90 के अब 120, 135 और आपकी 180 तक की टेबल के लिए। तो ध्यान रखना दोस्तों, हमेशा जो आपका साइन होगा और कोसेक, इसकी जो वैल्यूज आएंगी 90 के आगे किस में जाएंगी? प्लस में जाएंगी। किस में जाएंगी? प्लस में, और बाकी सभी की जाएंगी माइनस में, क्योंकि साइन 90 प्लस थीटा बराबर क्या होता है? प्लस साइन थीटा। और ऐसे ही cosec, cosec 90 plus theta equal क्या होता है? कोसेक थीटा होता है। <clears throat> देख तो रहा है सभी के लिए बराबर तरीके से। यहां पे बात करते हैं जो वैल्यू 120 में कौन सी वैल्यू लिखी हुई जाती है? 60 की, तो कितनी हो जाएगी? रूट तीन बटे दो। 135 में वैल्यू लिखी जाती है 45 की, तो एक बटे रूट दो। 150 में वैल्यू लिखी जाती है किसकी? 30 की, मतलब एक बटे दो। और 180 में वैल्यू रखी जाती है जीरो की, तो यहां पे क्या हो जाएगा? जीरो। दोस्तों इस तरीके से आपको टेबल बनानी है, साइन की और कोसेक की किस में रहेगी 90 के अब प्लस, और बाकी सभी किस में रहेंगे माइनस, क्योंकि फॉर्मूला होता है साइन 90 प्लस थीटा बराबर क्या होता है? साइन थीटा, और कोसेक 90 प्लस थीटा बराबर फॉर्मूला होता है sec theta. Sine 90 plus theta बराबर होता है cos थीटा और कोसेक 90 प्लस थीटा बराबर होता है सेक थीटा। यहां पे यदि हम बात करें cos की, तो जीरो के अब अब 30 के आगे किसकी 60, मतलब 120 की वैल्यू 60 की लिखना, मतलब वन बाई टू हो जाएगा। 135 में हमें किसकी वैल्यू लिखना 45 वाली, तो हमारा कितना हो जाएगा वन अपॉन रूट टू। पचास में किसकी वैल्यू रखना 30 वाली, मतलब रूट थ्री बाई टू, और 180 में कौन सी लिखना वन, तो हमारा यहाँ मतलब जीरो वाली तो वन आ जाएगा। ऐसी टेन की रिपीटिंग यदि करने की कोशिश करें तो 90 तक फिक्स हो गया। अब यहाँ पे हमारी 160 की वैल्यू रूट थ्री, यहाँ पे कितनी हो जाएगी वन, यहाँ पे कितना हो जाएगा वन अपॉन रूट थ्री, और यहाँ पे कितना हो जाएगा जीरो। ध्यान रखना लेकिन दोस्तों साइन का अकेला प्लस का और बाकी जो किसके आना है माइनस के आना, किसके आना है आपके माइनस के आना है। क्लियर है? इसके बाद हम कोसेक की बात करें तो कोसेक हमारा फिर किसमें आएगा? प्लस में। तो यहाँ पे हमारा कितना 90 तो जे हो गया, इसके बाद 120 में 60 की वैल्यू आएगी, मतलब root three by two plus की आएगी, जे टू भी हमारा प्लस का ही आएगा, जे टू भी प्लस का आएगा और इन्फिनिटी के साथ प्लस माइनस की कोई वैल्यू नहीं। इसके बाद सेक, सेक हमारा किसमें चलेगा? माइनस में 90 के अब। तो यहाँ पे 90 के अब जाएँगे तो 60 से रिपीटिंग हो गई, माइनस टू माइनस का रूट टू माइनस का टू अपॉन रूट थ्री और यहाँ पे माइनस का वन। ऐसे ही कॉट में भी सारी वैल्यू किसमें जाएँगी? माइनस में। तो 90 के अब हम रिपीट करें तो one upon root three minus का आएगा, वन भी माइनस का आएगा, रूट थ्री उस साइड जाएगा तो माइनस का रूट थ्री हो जाएगा और इन्फिनिटी हमारा प्लस माइनस की कोई टेंशन नहीं होती। दोस्तों इस तरीके से मैंने sine cos tan cosec sec और कॉट की जीरो से लेके 180 तक की टेबल बता दी। दोस्तों बस एक चीज ध्यान रखना है, 90 के अब जो वैल्यूज आएँगी केवल साइन की और कोसेक की प्लस आएगी, क्योंकि साइन 90 प्लस थीटा प्लस में वैल्यू आती है और कोसेक 90 प्लस थीटा किसमें आती है? प्लस में वैल्यूज आती है। इस तरीके से मैंने दोस्तों आप लोगों के लिए टेबल बताई। इसके बाद अपन बात करते हैं कुछ और फॉर्मूले। इन फॉर्मूलों में आपका आगे आते हैं ए प्लस बी वाले फॉर्मूले। कौन से फॉर्मूले आएँगे दोस्तों? ए प्लस बी वाले। अभी जो आपका थीटा होता था सिंगल, अब जो थीटा आएगा वो किसके फॉर्म में आएगा? ए प्लस बी के फॉर्म में आएगा। दोस्तों बहुत ध्यान से समझना, क्योंकि आज त्रिकोणमिति का मैं बहुत अच्छा वीडियो बनाने जा रहा, बता रहा हूं आपके लिए। तो जैसे हमारा फर्स्ट फॉर्मूला है साइन ए प्लस बी का formula, sine A minus B का formula, cos A plus B का formula, cos A minus B का फॉर्मूला। इसके बाद बात करते हैं टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला और बात करते हैं टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला। इसके बाद करते हैं कॉट ए प्लस बी का formula, cot A minus B का फॉर्मूला। अर्थात चलो दोस्तों अपन देखते हैं ए प्लस बी वाले फॉर्मूले। जैसे यहाँ पे साइन ए प्लस बी है, क्या है दोस्तों आपका साइन ए प्लस बी। तो जो साइन ए प्लस बी का जो फॉर्मूला है, ध्यान रखना, साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या चलता है? Sine A into cos B plus cos A into sine B. इसके बाद बात करते हैं साइन ए माइनस बी की। तो साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला चलता है दोस्तों sine A cos B minus cos A sine B. ध्यान रखना दोस्तों, जो साइन का फॉर्मूला होता है सिंपल होता है, sine A cos B plus cos A sine B. और साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला क्या होता है, साइन ए कॉस बी और cos minus cos A minus cos A into sine B. अब इसकी बात आती है कॉस ए प्लस बी। दोस्तों ये सी फॉर्मूले थोड़ा सा परेशान करते हैं, इनके चिन्ह हमेशा विपरीत चलते हैं। जैसे साइन में प्लस वाले के साथ क्या लिया, प्लस, माइनस वाले के साथ क्या लिया, माइनस, लेकिन कॉस में प्लस वाले के साथ माइनस और माइनस वाले के साथ प्लस। देखते हैं कैसे। कॉस ए प्लस बी का फॉर्मूला होता है cos A into cos B, plus है तो यहाँ पे क्या आएगा, minus, sine A into sine B. इसके बाद बात करते हैं कॉस ए माइनस बी की, तो cos A into cos B minus का फॉर्मूला इसलिए क्या आएगा, plus, sine A into sine B. इस तरीके से मैंने sine A plus B, cos A minus B और प्लस माइनस के फॉर्मूले बताए। साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या होता है, sine A cos B plus cos A sine B. Sine A minus B का फॉर्मूला क्या होता है, sine A cos B minus cos A sine B. इसके बाद दोस्तों मैंने आपके लिए बताया कॉस ए प्लस बी का, cos A cos B minus sine A sine B, और कॉस ए माइनस बी का cos A into cos B plus sine into sine B. इसके बाद करते हैं टेन ए प्लस बी की। दोस्तों जो टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला है, टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला होता है tan A plus tan B upon one minus tan A into tan B. यदि थीटा आपका प्लस का है तो बीच में क्या आता है, प्लस, और यहाँ इंटू वाले फंक्शन में क्या आता है, minus. Tan A plus B का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, tan A plus tan B upon one minus tan A into tan B. इसके बाद एक नेक्स्ट फॉर्मूला होता है टेन ए माइनस बी का। तो अब यहाँ पे जो प्लस है, प्लस की जगह पे क्या हो जाएगा, माइनस, और माइनस की जगह पे क्या हो जाएगा, प्लस, अर्थात tan A minus tan B upon one plus tan A और टेन बी। दोस्तों दो फॉर्मूले विशेष ध्यान रखना आपको, एक कहां से आए उसमें परेशान नहीं होना, ध्यान रखना। इससे जो फॉर्मूला बना है टेन 45 प्लस थीटा का, तो फॉर्मूला क्या हो जाता है, one plus tan theta upon one minus tan theta. ऐसे ही एक फॉर्मूला होता है tan 45 minus theta equal one minus tan theta upon one plus tan theta. ये दो विशेष फॉर्मूले हैं, कुछ नहीं किया दोस्तों, इन्हीं में वैल्यू पुट की है बस। जो आपका टेन ए आएगा, टेन ए की जगह पे क्या आएगा, टेन पैंतालीस, तो टेन पैंतालीस की जगह पे क्या हो जाएगा, वन, और वो ही सारी की सारी कहानी है। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों कॉट ए प्लस बी की। तो कॉट ए प्लस बी का फॉर्मूला होता है दोस्तों Cot A into cot B, cot A into cot B minus one upon cot B plus cot A. इसके बाद बात करते हैं कॉट ए माइनस बी की, तो फॉर्मूला होता है cot A into cot B, cot A into cot B, minus है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस, और यहाँ पे क्या हो जाएगा cot B minus cot A. दोस्तों ध्यान रखना जो माइनस फॉर्मूला है उसमें बी वाले में से ए वाला फंक्शन घटता है। ज्यादा जनरली लोगों को टेन जैसा याद रहता है, ए माइनस बी नहीं, लेकिन यहाँ पे क्या होता है cot B minus cot A. A आपके लिए मैंने दोस्तों ए प्लस बी और ए माइनस बी वाले फॉर्मूले बताए। इसके बाद करते हैं बात दोस्तों टेन टू ए वाले फॉर्मूले, अर्थात जो थीटा है आपका ए किसमें हो जाता है टू थीटा में, और कभी कभार जो थीटा है किसमें हो जाता है सिंगल थीटा में कन्वर्ट। सबसे आईएमपी त्रिकोणमिति के फॉर्मूले हैं जो बहुत कम लोगों के लिए याद होते हैं और बहुत कम लोगों के लिए समझ में आते हैं। ध्यान से समझना एक एक करके फॉर्मूला। पहले नंबर अपन बात करते हैं साइन टू थीटा का फॉर्मूला। तो साइन टू थीटा का फॉर्मूला होता है टू साइन टू थीटा का फॉर्मूला होता है two sine theta into cos theta, two sine theta into cos theta. एक जे हो गया फॉर्मूला इसका। एक दूसरा फॉर्मूला होता है two tan theta upon one minus tan square theta, two tan theta upon one minus tan square theta. यहां पे दोस्तों प्लस होता है two tan, two tan theta upon one plus tan square theta. एक ऐसे ही टेन टू थीटा का फॉर्मूला होता है, उसमें two tan theta upon one minus tan square theta होता है। इससे कंफ्यूज ना हो। साइन टू थीटा का फॉर्मूले कितने होते हैं दो, two sine theta into cos theta, और साइन टू थीटा का दूसरा फॉर्मूला होता है two tan theta upon one plus tan square theta. दोस्तों यहाँ पे कुछ मैं विशेष फॉर्मूले बनाने जा रहा हूं, ध्यान से समझना। यहाँ पे जब आपका टू थीटा था तो यहाँ पे जो टू थीटा का फॉर्मूला खोला क्या आ रहा है, सिंगल सिंगल थीटा आ रहा है, हाँ या ना। वैसे ही यदि हम सिंगल साइन थीटा का विशेष फॉर्मूला बनाने की कोशिश करें तो इसके दो फॉर्म आ जाएंगे, एक और एक दो। कौन से, अर्थात यहाँ पे टू थीटा था तो इसी फॉर्मूले को खोला तो सिंगल थीटा हो गया। अब सिंगल थीटा है तो सिंगल थीटा का आधा करोगे तो क्या हो जाएगा थीटा बाई टू, अर्थात टू थीटा का आधा थीटा तो थीटा का आधा थीटा बाई टू, अर्थात साइन थीटा की वैल्यू जो होती है क्या हो जाती है two sine theta by two into cos theta by two. ऐसे ही आपकी इसमें भी वैल्यू पुट कर दे, टू साइन थीटा का फॉर्मूला क्या बन जाएगा, सिंगल साइन थीटा का टेन Two tan theta by two upon one plus tan square theta by two. इस तरीके से दोस्तों मैंने साइन थीटा के आपके दो और दो चार फॉर्मूले बताए। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं कोस टू थीटा की। तो कोस टू थीटा के दोस्तों चार फॉर्मूले चलते हैं। कितने फॉर्मूले चलते हैं? चार। कौन कौन से फॉर्मूले हैं? ध्यान से समझना। देख तो रहा है। कोस टू थीटा के फॉर्मूले होते हैं चार। फ़र्स्ट होता है cos square theta minus sine square theta. यदि इस cos theta की वैल्यू हम देखें तो एक फॉर्मूला क्या होता है? Cos square theta minus sine square theta. यदि cos theta का हम सिंपल फॉर्मूला केवल cos के फॉर्म में चाहते हैं तो क्या होता है? Two cos square theta minus one. यदि हम इसका फॉर्मूला टेन के फॉर्म में, साइन के फॉर्म में चाहते हैं तो क्या आ जाता है? One minus two sine square theta. और एक थर्ड फॉर्मूला हो, फोर्थ फॉर्मूला होता है one minus tan square theta upon one plus tan square theta. अब सबसे बड़ी चीज़ आती है सर, ये हमें याद कैसे रहेंगे? चलो मैं दोस्तों आपके लिए याद कराने की कोशिश करता हूँ बेसिक फ़ंक्शन से। जैसे यहाँ पे हमारा फॉर्मूला था cos square theta minus sine square theta, हमें किसके फॉर्म में चाहिए है? cos के फॉर्म में। तो जी हमारा cos square theta ज्यों का त्यों साइन थीटा की वैल्यू रख दी one minus cos square theta, तो हमारा क्या हो जाएगा? Cos square theta minus one minus minus plus cos square theta. अर्थात हमारा फॉर्मूला क्या बन गया? Cos और cos कितने हो जाएँगे? Two cos square theta minus one. Clear है? ऐसे ही दोस्तों यदि हम बात करते हैं साइन के फॉर्म की बात करते हैं तो हमारा जो फॉर्मूला था क्या था? Main cos square theta minus sine square theta. तो इसको हमने साइन के फॉर्म में कन्वर्ट करना है तो cos की जगह पर हम वैल्यू क्या रख सकते हैं? One minus sine square theta, और हमारा माइनस का साइन स्क्वायर थीटा दिया ही है, तो हमारा फॉर्मूला क्या हो जाएगा? One minus two sine square theta. इस तरीके से मैंने दोस्तों आपके लिए चार फॉर्मूले बताए cos theta के, ये तो आपको ध्यान रखना ही रखना है। Cos square theta minus sine square theta, इससे दो फॉर्मूले जी बन गए, और थर्ड जो आपका last formula one minus tan square theta upon one plus tan square theta. दोस्तों इस फॉर्मूले के माध्यम से आपके लिए चार और नेक्स्ट भी फॉर्मूले बनाना है। अर्थात कैसे ये टू थीटा था तो यहाँ पे क्या आ गया? सिंगल थीटा आ गया। क्यों? दो का आधा क्या होता है? सिंगल थीटा होता है, है ना। तो अब इसके चार और कैसे बेसिक फॉर्मूले बनेंगे दोस्तों, वो यहाँ पे समझने की कोशिश करना।
यहाँ पे आपका टू थीटा था तो आपने क्या लिया? सिंगल थीटा। अब इसके हमें सिंगल थीटा के रूप में बनाना है, अर्थात कोस थीटा का सिंगल, जैसे अपन बात करें, दिख रहा है यहाँ पे, दिख रहा है नहीं, चलो इस साइड कर दो ऐसा, क्लियर, ठीक है। यदि यहाँ पे अपन बात करते हैं, यदि हम लिखें कॉस, कलर तो दिख रहा है, कॉस टू थीटा था, अब कॉस टू थीटा की जगह पे हम क्या ले रहे हैं? सिंगल थीटा ले रहे हैं। क्या ले रहे हैं? Single theta. Cos two theta का आधा कर दिया था तो क्या आ गया था? थीटा। अर्थात जब कॉस थीटा के ला दिया तो इन्हीं चार फॉर्मूलों का पैटर्न क्या हो जाएगा? फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड और फोर्थ। टू थीटा था तो सिंगल थीटा किया, ऐसे ही अब सिंगल थीटा है तो क्या करेंगे उसका? थीटा बाई टू, अर्थात कॉस थीटा के चार विशेष फॉर्मूले निकलेंगे जो आपके सामने हैं। अर्थात इसके लिए क्या लिख सकते हैं? Cos square theta by two minus sine square theta by two. इसके बाद नेक्स्ट फॉर्मूला होगा two cos square theta by two minus one. कुछ नहीं किया दोस्तों, यहाँ पे टू थीटा था, टू थीटा का आधा किया तो सिंगल थीटा रख रहे हैं। अब आपने सिंगल ही थीटा लिया तो उसका आधा रखोगे थीटा बाई टू, फॉर्मूले का पैटर्न वो ही है। और साइन के फॉर्म में आ जाएगा one minus two sine square theta by two, और टेन के फॉर्म में क्या हो जाएगा? One minus tan square theta by two upon one plus tan square theta by two. इस तरीके से मैंने दोस्तों आपके लिए sine two theta, cos two theta, single sine theta, single cos theta के फॉर्मूले बनाना बताए। इसके बाद बात करते हैं टेन थीटा की। तो टेन टू थीटा का फॉर्मूला होता है two tan theta upon one plus tan square theta. यदि हम बात करें सिंगल टेन थीटा की तो वही टू थीटा था तो सिंगल थीटा, अब सिंगल थीटा है तो थीटा आएगा बाई टू, तो tan theta by two upon one plus tan square theta by two. ये चीज ध्यान रखना दोस्तों, थोड़ी सी मिस्टेक यहाँ पे आपका दोस्तों क्या है माइनस का, यहाँ पे भी दोस्तों क्या है आपका माइनस का। और जो मैंने साइन टू थीटा का फॉर्मूला बताया है यहाँ पे क्या है दोस्तों माइनस का, तो यहाँ पे भी किसका हो जाएगा माइनस का। बाय मिस्टेक साइन की ध्यान रखना, साइन थीटा में क्या होता है माइनस का, two tan theta upon one minus tan square theta, तो यहाँ पे भी हमारा माइनस का ही आएगा।
ये थोड़ा सा सुधार लें। इसके बाद जो साइन टू थीटा का, टेन टू थीटा का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है? टेन टू थीटा का जो फॉर्मूला होता है वो माइनस में होता है, साइन का प्लस में होता है। क्लियर है दोस्तों? इस तरीके से मैंने आपके त्रिकोणमिति के बहुत सारे फॉर्मूले बताने की कोशिश की। इसके बाद यदि आपके लिए trigonometry में कोई दिक्कत होती है तो मुझे एक बार और कमेंट करें कि कहाँ पे किस टॉपिक में क्या दिक्कत हो रही है। मैंने आपके लिए trigonometry का जो बेसिक फॉर्मूले थे, अधिकतम फॉर्मूले बता दिए हैं, यही आपके बेसिक एग्जाम में आने के। इसके बाद दोस्तों मैं एक आपके लिए इंफॉर्मेशन देना चाहता हूँ। ये हमारा टीसीएम परिवार है, अर्थात आप और मैं यहाँ पर टीसीएम परिवार के यूट्यूब चैनल के माध्यम से जुड़े हुए हैं। मेरे इस इंस्टीट्यूट में कुछ मेरी, मेरी टीम है जिसके द्वारा पीएटी का क्रैश कोर्स तैयार किया गया है, जिसमें तीन महीने की तैयारी है, जिसकी क्लास हमारे इंस्टीट्यूट में पाँच अप्रैल से स्टार्ट हो चुकी है, जिसकी क्लास का टाइमिंग है दस बजे से दो बजे तक। दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा लोग ऑफलाइन भी क्लास के लिए ले सकते हैं और जो हमसे हो सकेगा मैं आपके लिए ऑनलाइन भी प्रोवाइड वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा आशा है कि कुछ लोग ऑफलाइन में भी जुड़ेंगे और कुछ लोग ऑनलाइन भी जुड़ेंगे। धन्यवाद।